1989 के अंदर मिश ने हमें पांच प्रोस्थेटिक ऑप्शन दी थी इम्प्लांट के लिए। इनमें से तीन Fixed prosthesis के लिए हैं और दो Removable प्रोस्थेसिस के लिए हैं। और इन सारी प्रोस्थेटिक ऑप्शन को हम अपनी टीम के अंदर कम्युनिकेट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि एक प्रॉपर ट्रीटमेंट प्लान डिसाइड किया जा सके, उसके फ़ायदे और नुकसान एक दूसरे को पता हो और ये पता हो कि हमें उनको कैसे कंट्रोल करना है। और इसकी जो एक अदर मेजर इंपॉर्टेंस है वो ये है कि आप इजीली अपने लैब गाय के साथ कम्युनिकेट कर सकते हो कि आपको कैसी प्रोस्थेसिस चाहिए। हाय, मैं GDS Dental से Dr Rohit Sharma. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि FP1, FP2, FP3, RP1 और RP2 prosthesis क्या चीज़ें हैं। पहले देखते हैं Fixed prosthesis FP1। FP1 का मतलब है इम्प्लांट क्राउन सिर्फ उतना ही हिस्सा रिप्लेस कर रहा है जितना क्लिनिकल क्राउन विजिबल होता है माउथ के अंदर। FP1 की मेन नेसेसिटी जो है वो ये है कि पेशेंट की hard and soft tissue loss बहुत कम होना चाहिए। FP1 prosthesis के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि हम अवेलेबल बोन के अंदर इम्प्लांट को बिल्कुल आइडियल पोजीशन के अंदर डालें। FP1 prosthesis हम ज़्यादातर मैक्सिलरी एंटीरियर रीजन के अंदर चाहते हैं, जहां पर इम्प्लांट क्राउन्स बोलते वक्त, स्माइल करते वक्त विजिबल होते हैं, ताकि इम्प्लांट क्राउन 100% नेचुरल दिखे। इसलिए इम्प्लांट अबटमेंट इस तरीके से दिखनी चाहिए जैसा कि हम अगर नेचुरल टूथ को क्राउन प्रिपेयर करें तो उसके बाद दिखता है। पर ऐसा मुमकिन नहीं हो पाता क्योंकि सेंट्रल इंसाइजर की रूट ट्रायंगुलर होती है जिसका डायमीटर 6.5 mm होता है, पर इम्प्लांट तो हम 4 mm का ही डालते हैं और इम्प्लांट बिल्कुल राउंड होता है। मैक्सिलरी एंटीरियर रीजन में एक तरीके की प्रॉब्लम जो हम और देखते हैं वो ये है, जैसे ही टूथ लॉस होता है फेशियल बोन रिजॉर्व हो जाती है और इम्प्लांट आइडियल प्लेसमेंट की जगह हल्का सा पैलेटली प्लेस होता है। मैक्सिलरी एंटीरियर रीजन के अंदर अगर काफ़ी सारे एंटीरियर टीथ मिसिंग है तो हम इम्प्लांट से इंटरडेंटल पेपिला डेवलप नहीं कर सकते और उसकी वजह से इम्प्लांट क्राउन के अंदर ब्लैक ट्राइंगल नजर आता है। और इस ब्लैक ट्राइंगल को छुपाने के लिए हमें फर्दर सॉफ्ट टिश्यू सर्जरी भी करनी पड़ती है। अगर शॉर्ट में कहूँ तो अगर पेशेंट की हाई स्माइल लाइन है तो ये हमारे लिए काफ़ी नेसेसिटी हो जाती है कि हम 100% नेचुरल लुकिंग क्राउन पेशेंट को दें, जो हमारे लिए काफ़ी चैलेंजिंग होता है। और बहुत सारे केसेस के अंदर हमें hard and soft tissue surgeries भी करनी पड़ती हैं। सेकंड है FP2।
इस तरीके की प्रोस्थेसिस हम तब देते हैं जब क्राउन के साथ साथ हल्का बोन लॉस भी हो गया हो। ऐसे केसेस में ज़्यादातर हमें 2 से 3 mm का बोन लॉस देखने को मिलता है और इस तरह की प्रोस्थेसिस के अंदर हम क्राउन के साथ साथ हल्की रूट्स भी बनाते हैं। क्योंकि बोन लॉस हो चुका होता है इसलिए हमारा इम्प्लांट अपाइकली और पैलेटली या लिंगुअली प्लेस होता है, पर क्योंकि इंसाइजल एज तो सेम जगह पर रहता है इसलिए हमारा क्राउन लॉन्ग दिखता है। बहुत बार ऐसा भी मिलेगा कि साथ वाले दांतों के अंदर भी पेरियोडोंटल प्रॉब्लम होने के कारण जिंजाइवल रिसेशन हो चुकी है, तो इस केस के अंदर हमारा इम्प्लांट क्राउन बिल्कुल साथ वाले दांतों के साथ मिमिक करेगा। अगर पेशेंट की हाई स्माइल लाइन नहीं है तो सर्वाइकल एरिया विजिबल नहीं होगा और पेशेंट इस तरीके की प्रोस्थेसिस से काफ़ी खुश रहेगा और हैप्पीली घर जाएगा। बट अगर पेशेंट की हाई स्माइल लाइन है तो अगेन हमारे लिए FP1 prosthesis देना काफ़ी नेसेसिटी हो जाती है और हमें उसके लिए फर्दर बोन और सॉफ्ट टिश्यू ऑगमेंटेशन करनी पड़ती है। और अगर पेशेंट की हाई स्माइल लाइन नहीं है, सर्वाइकल एरिया नज़र नहीं आता, तो ये भी ज़रूरी नहीं है कि हम पेशेंट को आइडियल पोजीशन में ही प्लेस करें। हम इम्प्लांट को उस जगह पे प्लेस कर सकते हैं जहां पर हमारे पास maximum amount of bone volume है। नेक्स्ट तरीके की प्रोस्थेसिस है वो है FP3 fixed prosthesis. ऐसी प्रोस्थेसिस में सर्वाइकली पिंक मटेरियल ऐड किया जाता है जो सॉफ्ट टिश्यू को मिमिक करता है। ऐसे केस में काफ़ी बोन लॉस हो चुका होता है और क्राउन हाइट स्पेस बढ़ जाता है। जब हम इंसाइजल एज पोजीशन को सेम जगह रखते हैं ताकि proper aesthetic, functional rib support और स्पीच मिल सके, तो क्राउन की हाइट काफ़ी हो जाती है एंड वर्टिकल कैंटिलीवर बन जाता है। क्योंकि काफ़ी बोन लॉस हो चुका होता है तो इम्प्लांट के अराउंड हम इंटरडेंटल पेपिला बिल्कुल नहीं बना पाते और पेशेंट भी बहुत बार एस्थेटिक डिमांड करता है, इसलिए हम पिंक मटेरियल ऐड करके आर्टिफिशियल इंटरडेंटल पेपिला बना सकते हैं, गुड इमरजेंस प्रोफाइल हम दे सकते हैं। FP3 prosthesis दो तरीके से बन सकती है। पहली metal substructure and acrylic soft tissue यानी हाइब्रिड प्रोस्थेसिस, दूसरा मेटल प्लस पोर्सलिन। इन दोनों में से कौन से तरीके की हमें प्रोस्थेसिस देनी चाहिए ये बात क्राउन हाइट स्पेस डिसाइड करता है। अगर हमारे पास बोन लेवल से ऑक्लूजन प्लेन के बीच में 15 mm से ज़्यादा या उसके बराबर स्पेस है तो हमें हाइब्रिड प्रोस्थेसिस देनी चाहिए, और अगर हमारे पास 15 mm से कम स्पेस है तो हमें मेटल प्लस पोर्सलिन फ्रेमवर्क देना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं Removable प्रोस्थेसिस। इसमें फर्स्ट है RP4। ये प्रोस्थेसिस हम तब दे सकते हैं जब पेशेंट प्रॉपर क्लीनिंग ना रख पा रहा हो Fixed prosthesis के अंदर और Fixed prosthesis के आसपास खाना फंसता हो, या फिर प्रोस्थेसिस के अंदर वर्टिकल या फेशियल कैंटिलीवर बहुत ज़्यादा हो क्योंकि सीवियर बोन लॉस हो चुका है, या फिर हम इस तरह की प्रोस्थेसिस उन पेशेंट में दे सकते हैं जो पैराफंक्शनल हैबिट हो जिनके अंदर, जैसे ब्रक्सिज्म, ताकि Removable प्रोस्थेसिस इम्प्लांट के ऊपर अनड्यू प्रेशर ना डाले और इम्प्लांट सेफ रहे। आरपी फोर प्रोस्थेसिस में इम्प्लांट बार की मदद से इम्प्लांट स्प्लिंट करे जाते हैं और उसके ऊपर ओवर डेंचर या पार्शियल डेंचर लगाया जाता है। इस प्रोस्थेसिस के लिए प्रॉपर मीजियोडिस्टल इम्प्लांट पोजीशन काफी मैटर करती है। ये प्रोस्थेसिस टिश्यू सपोर्ट नहीं लेती और आरपी फाइव टिश्यू सपोर्ट लेती है। नेक्स्ट प्रोस्थेसिस है आरपी फाइव। ये प्रोस्थेसिस टिश्यू का भी सपोर्ट लेती है। इस तरीके की प्रोस्थेसिस में नंबर ऑफ इम्प्लांट और उनकी पोजीशन काफी वेरिएबल होती है। जैसा कि एक मैंडिबल इम्प्लांट ओवर डेंचर में मैं दो एंटीरियर इंडिविजुअल इम्प्लांट भी लगा सकता हूं, दो कैनाइन के ऊपर इम्प्लांट लगाकर उनको स्प्लिंट कर सकता हूं, या तीन स्प्लिंटेड इम्प्लांट लगा सकता हूं, एक सेंट्रल इंसाइजर में और दो प्रीमोलर में, और एक बार एक्सटेंड कर सकता हूं लेटरल सपोर्ट के लिए, या फिर splinted implant with cantilevers. RP five prosthesis का डिसीजन लेने के लिए हम पेशेंट की साइकोलॉजिकल नीड, एनाटॉमिकल नीड और डिजायर नीड को जानकर ही डिसीजन लेते हैं। Every patient is different, his bone condition is different, his pocket is different, his aesthetic needs are different, his psychological needs are different. So we have to choose our prosthesis wisely. अगर आप भी इम्प्लांट को काफी डिटेल में सीखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका हाथ पकड़कर आपको इम्प्लांट डालना सिखाया जाए, तो जीडीएस एकेडमी आपका स्वागत करती है और आज ही हमें ज्वाइन करें। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.